हे गाइस, बात करने वाले हैं आज के वीडियो में टॉप फाइव ऐसे कोर्सेज जो कि आप 12th commerce के बाद कर सकते हैं। सबसे ज्यादा पॉपुलर हैं, सबसे ज्यादा प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटी आपको प्रोवाइड कराते हैं, कैरियर ऑप्शंस आपको प्रोवाइड कराते हैं। सबसे नंबर फर्स्ट पे हमारा कोर्स है top five courses after 12th commerce की लिस्ट में BCA bachelor of business administration. सुंदर सा पेन लेके आपको समझाता हूं। सबसे पहला है बीसीए, जैसे मैंने आपको बताया, नाम से पता लग रहा है बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन। जिन बच्चों को भी कंप्यूटर सेक्टर में अपना कैरियर बनाना है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना है, आईटी प्रोफेशनल बनना है, नेटवर्किंग इंजीनियर बनना है, कोडर बनना है, हार्डवेयर वगैरह फील्ड में अपना कैरियर बनाना है, आ, या फिर गेमिंग वगैरह फील्ड में अपना कैरियर बनाना है, डिजिटल मार्केटिंग फील्ड में अपना कैरियर बनाना है, ब्रिलियंट ब्रिलियंट कोर्स है BCA bachelor of computer application. आपके पास 12th में कंप्यूटर थी या नहीं थी इतना मैटर नहीं करता। कई जगह होता है, कई जगह रिक्वायरमेंट है कि आपके पास मैथमेटिक्स या फिर आईपी में से कोई एक सब्जेक्ट होना चाहिए, नहीं तो मेजोरिटी ऑफ द कॉलेजेस आपको विदाउट मैथ भी, विदाउट इंफॉर्मेशन प्रैक्टिस या फिर कंप्यूटर साइंस भी आपको बीसीए करने की अलाउंस दे देते हैं। चलिए थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैं आपको ब्रीफ कर देता हूं। इफ इन केस आप डिटेल्ड में इसकी जानकारी चाहते हैं, सारी इंफॉर्मेशन एक ही जगह चाहते हैं, तो ऑलरेडी मैंने इन सारे मतलब जितने भी कोर्सेज हैं और आज के वीडियो में जो डिस्कस करने वाले हैं, ऑलमोस्ट सबकी ही वीडियो ई बुक बना के मैंने पहले ही आप बच्चों के लिए रेडी कर रखी है। पेड है, लेकिन इससे बढ़िया ऐसा सोर्स आपको नहीं मिलने वाला पूरे इंटरनेट में या कहीं पर भी ऑफलाइन ऑनलाइन, जहां पर एक ही जगह सारी डिटेल जानकारी आपको मिल जाए, टेक्स्ट फॉर्मेट में प्लस वीडियो फॉर्मेट में। मतलब जब आप वीडियो ई बुक पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड करेंगे तो आपको टेक्स्ट फॉर्मेट में भी सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी, प्लस हर टॉपिक के बाद एक मेरा वीडियो मिलेगा जहां पर मैं सारी चीजें आपको समझाऊंगा। ठीक है, यहां पर थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन मैं आपको दे रहा हूं। ठीक है, चलिए यहां पर तीन साल का ये हमारा कोर्स होता है, जैसे कि बीबीए है, जैसे कि बीकॉम है, ये भी तीन साल का। ये रेगुलर कोर्स नहीं है बच्चा, ये हमारा क्या है, प्रोफेशनल कोर्सेज की कैटेगरी में आता है। BCA is a course that provide fundamental skill related to data storage, analysis, programming, networking, modelling, construction and software design, web designing, cyber security etcetera. तो आप आइडिया लगा सकते हैं ब्रीफ कि आपको क्या पढ़ने को मिलेगा अगर आपने बीसीए जैसे कोर्सेज में एनरोल कर लिया है। पहले ही बताता चलूं, आ, अगर मैं कोर्सेज की इंफॉर्मेशन दे रहा हूं तो मैं ये कतई नहीं चाहता कि हर बच्चा बीसीए करे। बीसीए उन्हीं बच्चों को करना है जिनको कंप्यूटर सेक्टर में इंटरेस्ट है और पढ़ने में अच्छे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो सिलेबस है थोड़ा टफ रहता है इन कंपैरिजन टू बीकॉम या फिर बीबीए वगैरह या फिर अदर कोर्सेज के कंपैरिजन में। तो थोड़ा सा टेक्निकल कोर्स है, जिन बच्चे का टेक्निकल प्रैक्टिकल साइड थोड़ा अच्छा है वही ये कोर्स की तरफ जाएंगे। Christ University, Presidency, Chandigarh, Jain University, Symbiosis, Loyola, GLS वगैरह, ये सारे अच्छे इंस्टीट्यूट है जहां से आप अपना बीसीए कोर्स कंप्लीट कर सकते हैं। डीएवी कॉलेज हो गया और National Institute of Management Mumbai हो गया, तो ये काफी डिसेंट कॉलेजेस हैं जहां से आप अपना बीसीए कोर्स कंप्लीट कर सकते हैं। तो नंबर फर्स्ट जो हमारा कोर्स था जो कि 12th commerce के बाद आपको करना है या फिर कर सकते हैं, वो है Bachelor of Computer Application, only for those student who are interested in making career in computer sector. Is that make sense? Clear हो पा रहा है? चलिए Second one, the most popular, आज के टाइम में सबसे ज्यादा trending course BBA Bachelor of Business Administration, नाम से पता लग रहा है। देखिए बिजनेस रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कराते हैं। अगर आप ऐसे बच्चे हैं जिनका बिजनेस स्टडीज फेवरेट सब्जेक्ट था, बिजनेस रिलेटेड नॉलेज ही एक्वायर करनी है, गेन करनी है, बिजनेस करना है, एमबीए करना है फ्यूचर में, तो ये परफेक्ट आपके लिए कोर्स रह सकता है। यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट फील्ड होती है, फाइनेंस होती है, एचआर होती है, बैंकिंग होती है, मार्केटिंग होती है, IT होती है, कम्युनिकेशन। आप किसी भी एक फील्ड को चुनकर उसमें अपना एक्सपर्टीज ले सकते हैं। निम्स की बात करेंगे, Narsee Monjee institute Mumbai famous university है, जैन यूनिवर्सिटी जामिया मिलिया है, आईसीएफआई हैदराबाद है, Nirma university, MET Noida, Alliance Bangalore. तो ये काफी अच्छे डिसेंट यूनिवर्सिटीज हैं जो कि आपको बीबीए ऑफर करते हैं। Third one is your BCom LLB. ये थोड़ी सी डिफरेंट चॉइस लगेगी कई बच्चों को कि सर bcom llb क्यों करेंगे 12th commerce के बाद। ये पांच साल का हमारा इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है बच्चा। देखिए यहाँ पर क्लैट एग्जामिनेशन के बेसिस पर आपका सिलेक्शन होता है, एंट्रेंस आपको क्लैट देना पड़ेगा। और मेजोरिटी ऑफ the PCA के लिए ले लीजिए, बीबीए के लिए ले लीजिए, जितने भी प्रोफेशनल कोर्सेज हैं उनमें एंट्री जो बैरियर है थोड़ा सा डिफिकल्ट रहता है, इसके लिए वो एंट्रेंस रखते हैं। एंट्रेंस क्लियर कर कर ही आप ये एग्जामिनेशन या फिर ये कोर्सेज वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। JNLU Gandhinagar, M S R C L, M S Ramaiah college of law Bangalore, Chandigarh university, NLU Trichy, Shobhit merit की, एमईटी यूनिवर्सिटी नोएडा, ये कई अच्छे कॉलेजेस हैं जो कि bcom llb ऑफर करते हैं। वहां से आप अपना बीकॉम कर सकते हैं, इन कॉलेजेस से आप अपना बीकॉम कर सकते हैं। बीकॉम तीन साल का, अगर आप बीकॉम कंप्लीट होने के बाद llb करते हैं तो वो तीन साल की हो जाती है, लेकिन bcom llb कोर्स हमारा पांच साल का है। अगर आप ट्वेल्थ के बाद ही डिसाइड कर लेते हैं कि आपको bcom प्लस llb करना है तो ये कोर्स आपको सिर्फ और सिर्फ पांच साल का ही पड़ता है। और वन ऑफ द प्रीमियर जो इंस्टीट्यूट है लॉ के, वो bcom llb भी ऑफर करते हैं। एनएलयू सब ऑफर नहीं करते हैं, मेजोरिटी ऑफ द एनएलयूज जो हैं बी llb ऑफर करते हैं, लेकिन कई एनएलयूज आपको bcom llb भी ऑफर करते हुए दिखते हैं, ठीक है। bcom llb कर कर आप देखिए legal adviser, public prosecutor, teacher, lecturer, legal manager, legal service chief वगैरह प्रोफाइल में आप वर्क कर सकते हैं। सीए फोर्थ नंबर पे हमारा जो प्रोफाइल है, बेस्ट कोर्सेज हैं, आप कर सकते हैं after your twelfth is your CA, one of the most popular career options after twelfth commerce, CA हमारा। आ, अब ये इक्विवेलेंट हो गया है पीजी डिग्री के, तो अगर आप सिर्फ ग्रेजुएशन नहीं भी करते, मेरे अकॉर्डिंग तो करनी चाहिए, बीकॉम आपको साइमल्टेनियसली करना चाहिए, whether it is through private और रेगुलर। पीजी के इक्विवेलेंट माना गया है, फिर भी बीकॉम करते हैं तो सोने पे सुहागा वाली बात होती है, ठीक है।
4.5 ईयर नियर अबाउट पाँच साल आपको लग जाते हैं ये कोर्स को कंप्लीट करने में, क्योंकि तीन स्टेजेस होती हैं आपका CA foundation, IPCC, CA final, ये तीन स्टेजेस होती हैं। तो साढ़े चार साल, बीच में डेढ़ साल की ट्रेनिंग, डेढ़ से दो साल की सीए आर्टिकलशिप जिसको आप बोलते हैं वो रहती है। तो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर ये हमारा कोर्स है। Institute of chartered accountant of India की वेबसाइट पे विजिट कर कर आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। टेंथ क्लास के बाद ही आप रजिस्ट्रेशन यहाँ पर करा सकते हैं, लेकिन एग्जामिनेशन सीए फाउंडेशन का ट्वेल्थ के बाद ही आप दे सकते हैं। तीन लेवल जैसे मैंने आपको बताया, फाउंडेशन, आईपीसीसी और सीए फाइनल तीन लेवल होते हैं। पास परसेंटेज बहुत कम है, सिक्स टू सेवन परसेंट है। तो अगर आप पढ़ने में अच्छे हैं, अकाउंटेंसी से बहुत प्यार है, रिपीट कर रहा हूं, अकाउंटेंसी से बहुत प्यार है, अगर आपकी अकाउंटेंसी नहीं अच्छी है तो ये कोर्स आपके लिए नहीं है। प्लीज कृपा कर कर इस कोर्स से दूर रहें अगर आप अकाउंटेंसी में वीक हैं। दस साल बीस साल लग जाएंगे लेकिन आप ये कोर्स क्लियर नहीं कर पाएंगे अगर आपकी अकाउंटेंसी वीक है। So please stay away from CA. Clear हो पा रहा है बच्चा? चलिए आगे बढ़े, C M A cost management accountant, ठीक है। तो ये भी काफी अच्छा प्रोफेशनल कोर्स है। दो हमारे प्रोफेशनल कोर्स है, तीन डिग्री की हमने बात करी है, BBA, BCA, bcom, LLB, ये तीनों ही डिग्रियां हैं, ठीक है। दो जो कोर्सेज हैं लास्ट के, सीए और सीएमए, ये हमारे प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन कोर्सेज हैं बच्चा, ठीक है। सीएमए बहुत ज्यादा पॉपुलर हो रहा है रिसेंटली, कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटेंट, ठीक है। आ, हर ऑर्गेनाइजेशन का मेन मुद्दा क्या रहता है? रिसोर्सेज का इफेक्टिव यूटिलाइजेशन करना, कॉस्ट को कटिंग करना, कॉस्ट को कम करना और मैक्सिमम प्रोड्यूस करना। तो यही एक सीएमए मैनेजर का काम होता है कि ऑर्गेनाइजेशन के जो फाइनेंस है, जो कॉस्ट वगैरह है, उसको इफेक्टिवली यूटिलाइज करा जाए, कम करी जाए कॉस्ट और प्रॉफिट जो है, रेवेन्यू जो है ऑर्गेनाइजेशन का बढ़ाया जाए। यहाँ पर स्ट्रेटेजी मैनेजमेंट, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग तीन मेन पिलर्स होते हैं सीएमए कोर्सेज के। ये भी तीन साल का, तीन से साढ़े तीन साल का हमारा कोर्स होता है। यहाँ पर फाउंडेशन, इंटरमीडिएट और फाइनल कोर्स तीन लेवल होते हैं जो कि आपको क्लियर करने पड़ते हैं। जैसे कि मैंने बताया आपको, investment planning, profit management, overall manager decision making process को इंप्रूव करना सीएमए का मेन रोल होता है। आईसीएआई इसकी रेगुलेटरी बॉडी है जिसके थ्रू आपको रजिस्टर कराना है। सीएमए वगैरह, सीए वगैरह, सीएस वगैरह ये कोई कॉलेजेस नहीं कराते, इनके लिए रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन है जिसके थ्रू आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है आफ्टर ट्वेल्थ। उसके बाद ही आप ये ग्रेजुएशन के साथ या विदाउट ग्रेजुएशन ये कोर्सेज को आप परस्यू करते हैं। सेल्फ स्टडी के थ्रू आप करते हैं या फिर इनकी कोचिंग वगैरह अवेलेबल रहती है, उसके थ्रू आप ये कोर्सेज को क्लियर करते हैं। हो रहा है बच्चों क्लियर? तो ये थे मेरी नजर में इंडिया के top five courses for commerce student जो कि वो ट्वेल्थ के बाद इनको परस्यू कर सकता है। यहां पर देखिए एक चीज आपने नोट करी होगी कि मैं हमेशा ये प्रिस्क्राइब करता हूं कि आप अपना ग्रेजुएशन भी करें इन कोर्सेज के साथ। अगर आप ग्रेजुएशन में बीबीए करते हैं उसके साथ कोई प्रोफेशनल कोर्सेज करते हैं या फिर बीसीए करते हैं उसके साथ कोई प्रोफेशनल कोर्सेज करते हैं, थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। बीकॉम बहुत ज्यादा सिमिलर या मैच करता है प्रोफेशनल कोर्सेज के सिलेबस के साथ, तो ये एक बेनिफिट मिलता है। इसलिए majority of the student who opt for professional courses after twelfth take BCom as a supplementary course along with a professional course. ठीक है, क्लियर हो पा रहा है बच्चा? तो ये थी आज की डिटेल। अगर आप किसी भी एक टॉपिक के ऊपर डिटेल वीडियो चाहते हैं तो प्लीज मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं वीडियो बना दूंगा। इफ इन केस सारी इंफॉर्मेशन एक ही जगह चाहते हैं तो मेरी वीडियो ई बुक डाउनलोड करना मत भूलिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। इनमें से अगर मैं बात करूं, जितने भी आज कोर्सेज की डिस्कशन करा हमने, बीबीए की ऑलरेडी मैंने वीडियो ई बुक बना चुका हूं, बीसीए की बना चुका हूं, बीकॉम की बच्चा वीडियो ई बुक नहीं है, आपको LLB, LLB की वीडियो ई बुक है, बीकॉम की आपको ई बुक मिल जाएगी जिसमें वीडियोस नहीं होंगे। LLB की वीडियो ई बुक है, वहां पर आपको वीडियोस भी मिलेंगे, टेक्स्ट फॉर्मेट में भी मिल जाएगा। सीएमए के ऊपर अभी तक मेरा वीडियो ई बुक नहीं है, तो बहुत जल्द अगर आप रिक्वेस्ट करेंगे तो मैं इसके ऊपर वीडियो ई बुक बना दूंगा। सीएफए के ऊपर मेरी है, सीएफए मेरे वैसे मैंने यहाँ डिस्कस नहीं करा है क्योंकि वो ग्रेजुएशन के बाद ही आप कर सकते हैं। आ, अगर मैं बात करूं यहाँ पर अदर कोर्सेज की, सीए के ऊपर मेरी ई बुक है, ई बुक मेरे ख्याल से मैंने फ्री कर रखी है सीए की ई बुक, वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। राइट बच्चा, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye. पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.